हलो दोस्तों मेरा नाम है खुटसीद आलम और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदिदा चैनल भरगेन का शेफ आज मैं आपको बताने वाला हूँ आपके बहुत सारे कमेंट थे उसके बाद कि हम लोग होटल में नया तबा आता है तो उसको कैसे यूज करते हैं और कैसे यूज करना चाहिए तो सबसे पहले आपने क्या करना है आपने नया तबा खरिदना है उसके बाद आपने इसके उपर अच्छी तरीके से तेल लगाना है मैं आपको लगा के दिखाता हूँ यह देखिए ऐसे इस तरीके से देखिए ऐसे पूरे तबे में तेल लगा लें जैसे कि मैं लगा रहा ह ऐसे अच्छे से लगाना है आपने उसके बाद आपने गैस चालू करके इसको जलाना है मतलब तबे को तेल लगाके अच्छे से गरम करना है काला पड़ जाना चाहिए कहीं कहीं और पूरी तरीके से गरम हो जाए जल जाए ये जो तेल लगाया ये तेल जल जाना चाहिए उसके बाद आपका तबा तयार होता है तो ये वीडियो में ऐसे ही नहीं बना रहा हूँ मेरे बहुत सारे फैमली मेंबर हैं जिन्होंने कमेंट किया था मुझे मैसिज भी किया कि शेफ आप बताईए तबे को कैसे यूज करें इसलिए बना रहा हूँ तो अब मैं क्या करूँगा गैस चालू कर दूँगा और इसको अच्छे से गरम करूँगा आपको दिखाता हूँ कि आपने कैसे गरम करना है कितना करना है अब मैं इसके उपर डालने वाला हूँ नमक और आपका सवाल होगा कमेंट में कि शेफ हमने इसको कितनी देर जला के रखना है तो टाइम नहीं है एक चीज आपको दिखाता हूँ निसानी दिखाता हूँ कि जब ऐसा हो जा यानि कि आपका तबा जल गया जैसे कि आप देख रहें ये तेल जल चुका है तो आपने इतनी देर गैज जला के रखनी है तेल ऐसे जल जाए और गैस अभी बंद ने करनी है जब ऐसे तेल जल जाएगा तब आपने करना है इसको साप भी करना है साफ करने का तरीका क्या है ऐसे आपने नमक डाल देना है पूरे तबे पर नमक डाल दे अच्छे से और नमक डालने के बाद भी थोड़ी देर ऐसे जलाते रहें गैस ऐसे ही पड़ा रहने दे अब भी फिर धुआ निकलने लगेगा उसके बाद आपको बताऊँगा फिर आधी भी ले सकते हैं लेकिन कब लेना है आपको द viewpoint और इसका करना क्या है जब आप नमक डाल देंगा और नमक ऐसे जल जाएगा देख ना तब आपने लेना है ईट और ईट को ऐसे रखके और आपने इसको घिसना है इस तरीके से दिखे दोनों हाथ से पकड़के ऐसे घिसना है अब आपका तबह एकदम साफ हो जाएगा खुप्सूरत हो जाएगा और एक बढ़िया चमागाएगी देखें न यह होता है तरीका और आपको एक बात बता दू जब आपका आप भी इसको ऐसे ही करना है सेम तरीका है तो अब मैं हटा फट साफ कर दूँगा इसी तरीके से घिसना और आपने जलना नहीं है कई लोग क्या करते ना ऐसे साफ करते तो रीट ऐसे रपक जाती है इसको रपक नहीं होते हैं और जल जाते हैं तो आपने अपनी सहत का भी ध्यान रखना है जलना नहीं है अच्छी तरीके से ऐसे साप कर लेना है मैं इस तबे को 35 मिनट से ऐसे लगतार घिस रहा हूँ और यह इट गरम हो चुकी और मेरे हाथ देखिए कितने मस्त हो गए और मेरी सकर तो अगर आपने अपना तबा ऐसे चमकाना हीरे के जैसे तो ऐसे लगतार घिसना है कम से कम 40-45 मिनट और यह नया तबा है तो यह गया है उचा नीचा भी है तो इसमें घिसने में बहुती टाइम लग रहा है लेकिन जो मैंने यह मेहनत किये इसनी थंडी में जो यह पसीना निकाला है यह रंग ला चुकी है यह देखिए कितना बड़ी हो गया तो रहिए कैसे चमख गया और यह आपने घिसना कैसे है गय चालू रहना थी यह गयस बंद नहीं करना इस चीज का भी ध्यान रखना है चालू गयस में ऐसे घिसना पड़ता है अब देखेंऄ कितना मस्त हो गया तो आप मैं क्या करूंगा पहले इसके उपर से नमक अड़ा लूगा कैसे आपको दिखाता हूं आप यहां से स्टार्ट करना है देखिए ऐसे नमक अड़ा लेना है और अब आपने गैस बंद कर देना है तो कि हमें जितना घिसना था हमने घिस लिया नमक को हटाने फिर मैं जब इसको धोंगा ना तब आप इसकी सकल देखना क्या निकलेगी बहतरी तो मैं कहता हूँ सारा नमक एक पूने पे खिटा कर लेता हूँ और आपका सवाल हो सकता है कि ये मैंने कैसे साफ किया तो इसको मैंने इस तरीके से ऐसे साफ किया तो आपने भी ऐसे करके साफ कर लेना है दो तीन वार आपने ऐसे मानना इसको जैसे कि मैं किया न ऐसे करके तो ये भी बढ़िया से साफ हो जाएगा ये देखिए मैंने अब खिटा कर लिया है और आप ये ना पूछें कि मैंने कितना नमक डाला है आप अपनी मर्जी से जा सकते हैं जितना बड़ा आपका तवा है एक किलो, दो किलो, आदा किलो और इसको ऐसे यहां पर भर लेना आपने एक बोल में ये बढ़ने के बाद आपने इसको पानी से दोना है तो मैं भी पहले बढ़ लेता हूँ फिर पानी से दो के दिखाता हूँ ये देखिए कितना मस्त हो गया अभी भी गरम है तो आपने भी पहले ऐसे साफ कर लेना है, उसके बाद आपने क्या करना है आपको बताता हूं तब एके साइट में एक छेड होता है तो छेड के नीचे आपने क्या करना है, ऐसे एक पतीला रखना है ताकि जब आप इसको दोएं तो पानी इसके अंदर गिरे चारो तरफ गंदगी ना फैले इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है और एक बात बता दूँ ये वीडियो बनाने के लिए मेरी टीम मना कर रहे थी कि शेफ क्या वीडियो आप बना रहे हो अब तो होड़ल चा पंदे हुए मेरी इतनी पुरी हालत हुए इसके लिए आपने वीडियो को सब्सक्राइब भी करना है और वीडियो को जादा से जादा से बीकरना है ये देखिए अब इसको धोते हैं क्या मजा आने वाला ये देखिए वाह क्या चीज निकली है मेनत बसूल हो गई है जब आप ऐसे मेनत करते हैं और अच्छा रिजल्ट आता है तो बहुती मजा आता है और आपने पानी डालने के टाइम करना क्या है ऐसे जूने से भी घिसना है और तबाग गर्म है इस चीज का ध्यान रखना है तो आपने जलना नहीं है थोड़ा अपनी सहथ का ध्यान रखना ह जले ना बस मेरी यह ही रिक्वेश्ट है आपसे यह दखिए देखा ना आपने और यह एकदम नया तवा है इसके लिए भी थोड़ा थोड़ा बागी जब हम इसको थोड़ा सा यूज करेंगे ना तो यह एकदम ऐसा चमक जाएगा श्टील के जैसा हो जाएगा लेकिन उस अगर धोसा ना चुटे तो आपने करना है तो आपका धोसा आसाली से छुट जाएगा तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू ज्यादा से ज्यादा चैनल को सेड करें सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें